Welcome back to my channel weekend Tadka by Isha Bakshi. आज Weekendtadka में मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ एक न्यू रेसिपी। आज मैं शेयर कर रही हूँ स्ट्रॉबेरी जैम की रेसिपी कैसे बनाई जाती है, क्या इसमें ऐसा चीज़ डाली जाती है जैसे ये जैम ख़राब ना हो। तो वीडियो अच्छी लगे तो please like, share and subscribe my channel friends. सबसे पहले हम स्ट्रॉबेरी को अच्छे से पानी से वॉश कर लेंगे और पानी में कम से कम 10 मिनट के लिए भिगो के रख देंगे। उसके बाद हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ऐसे मैंने इसकी स्लाइसेस कट कर ली हैं। अब हमने सारी स्ट्रॉबेरीज़ की और एक हम कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हम सबसे पहले सारी अपनी जो स्ट्रॉबेरीज़ कटिंग करके रखी थी ना, वो सारी स्ट्रॉबेरीज़ इसमें डाल देंगे और गैस का फ्लेम हम मीडियम से मीडियम रख देंगे और साथ के साथ इसको हिलाते रहेंगे। जो स्ट्रॉबेरी जैम बनती है इसमें कुछ चीज़ ऐसी डाली जाती है जिससे जो हमारी ये जैम है वो ख़राब ना हो और लंबे समय तक आप फ्रिज में इसको स्टोर करके रख सकते हैं। तो मैंने इसमें वन फोर्थ कप शुगर डाली है और शुगर को डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्सअप करते रहेंगे, साथ के साथ हिलाते रहेंगे और आप देखेंगे कि ये पानी छोड़ेगी तब तक हम इसको हिलाते रहेंगे और जो ये स्ट्रॉबेरीज़ हैं ये सारी जब तक अच्छे से मैश ना हो जाएं, सॉफ्ट ना हो जाए, तो हमें तब तक इसको हिलाते ही रहना है। इस टाइम पर थोड़ा मैंने गैस का फ्लेम हाई कर दिया है क्योंकि जो हमने शुगर इसमें डाली है वो ताकि जल्दी से मेल्ट हो जाए और उसके बाद हम इसका गैस का फ्लेम भी लो कर देंगे और अच्छे से इसको हिलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं कि चीनी ने पानी छोड़ दिया है, हम साथ के साथ इसको हिलाते भी जा रहे हैं और स्पैचुला की हेल्प से हम इसकी स्ट्रॉबेरीज़ को मैश कर रहे हैं ताकि जो स्ट्रॉबेरीज़ हैं वो अच्छे से मैश हो जाएं। और इस टाइम पर जो सारी स्ट्रॉबेरीज़ हैं वो सॉफ्ट हो चुकी हैं। आप ये जैम को एयर टाइट कंटेनर में बंद करके फ्रिज में रख सकते हैं लंबे समय तक के लिए। ये ख़राब नहीं होगी क्योंकि हम इसमें एक, एक ऐसी चीज़ डालेंगे जो आपके घर में यूज़ होती है और डेली घर पर भी होती है। तो आगे देखते हैं, हम इसको कवर कर देंगे टू टू थ्री मिनट्स के लिए। फिर उसके बाद हिला हटाएंगे कवर को और साथ के साथ इसको हिलाते रहेंगे। तो आप सब देख सकते हैं कि कितना अच्छा स्ट्रॉबेरी का कलर आ चुका है और बिल्कुल मार्केट जैसे ही ये जैम बनने वाली है। बच्चों को तो वैसे ही जैम बहुत पसंद है और जब उनको कुछ मनपसंद सब्जी नहीं बनती है तो पेरेंट्स अक्सर उनको परांठे के साथ जैम प्रेफर करते हैं और बच्चे भी खुश होकर वो जैम खाना पसंद करते हैं। तो ये रेसिपी ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा। अब हम इसको हिलाते रहेंगे तो आप देख सकते हैं कि ये जो स्ट्रॉबेरीज़ हैं वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं। 90% हमारी जो जैम है परफेक्टली रेडी हो चुकी है और जो हमने इसमें मीठा भी डाला है वो हमने वन फोर्थ कप डाला है। तो मीठा भी क्योंकि स्ट्रॉबेरीज मीठी होती हैं तो इसमें हमें मीठा इसलिए थोड़ा कम डालना है।
और अब हम इसको हिला लेंगे जब तक कि ये जो पानी है ड्राई ना हो जाए और जैम अच्छे से जो है थिक ना हो जाए, तब तक हम इसको हिलाते रहेंगे और अच्छे से मैश करते रहेंगे। तो इस टाइम पर जो स्ट्रॉबेरी जैम है परफेक्टली रेडी हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ नींबू। नींबू का रस है इसमें हम डालेंगे आधा और नींबू का रस इसलिए डाला जाता है कि ये जो हमारी जैम है वो लंबे समय तक रहे और ख़राब ना हो। जब आप इसको जैम को यूज़ करेंगे तो आपकी जो जैम है वो परफेक्टली टेस्ट में भी परफेक्ट होगी। आप इस जैम को ब्रेड के साथ भी लगा कर खा सकते हैं ब्रेकफास्ट में और इवनिंग में जब आपका मन करे। इस टाइम पर गैस को बंद कर देंगे, इसे थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे और फिर उसको हम एक बॉल में शिफ्ट कर लेंगे। तो मेरी तो ये स्ट्रॉबेरी जैम परफेक्टली रेडी हो चुकी है बनकर और मैं मॉर्निंग में इसको ब्रेड के साथ ही प्रेफर करती हूँ। आप देख सकते हैं कि कितनी थिक है और बिल्कुल जैसे मार्केट में कंटेनर आते हैं ना जैम के, परफेक्टली वैसी ही ये बनी है, वैसा ही इसका कलर है और वैसा ही इसका टेस्ट है। है ना कितनी सिंपल और कितनी इजी रेसिपी और कम से कम इंग्रेडिएंट्स में हमने इस रेसिपी को बनाया है। तो आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you.